आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question is refer to the given flow chart and select करना है in correct statements regarding P Q R S. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक flow chart गिवन है कि वो गैसेस पॉल्यूटेंट नहीं है, गैसेस पॉल्यूटेंट है जो कॉज करता है ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट, उसके बाद कॉजेज एसिड रेन, फिर गिवन है नेक्स्ट ब्रैकेट में कंबाइन करता है ब्लड के साथ ताकि उस प्रिवेंट कर सके ऑक्सीजन फ्रॉम द कैरिंग। तो कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है, स्टेटमेंट से हमें आइडिया लगेगा कि हमारे करेक्ट ऑप्शंस क्या हो सकते हैं। फर्स्ट है कि जो पी है, पी है वो हो सकता है पार्टिकल्स ऑफ कार्बन्स, ताकि वो जो एंटर करते हैं ह्यूमन लंग्स में। Excessive Q in atmosphere trap करती है large amount of sun's heat जो इंक्रीज करता है क्या अर्थ का टेम्परेचर। एस रिएक्ट करता है वाटर के साथ जो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है ताकि वो फॉर्म कर सके सल्फ्यूरिक एसिड। फोर्थ है कि जो कैटालिटिक कन्वर्टर है वो कन्वर्ट करता है Q एंड S को किसके अंदर, आर के अंदर। ठीक है, तो चलिए अब हम ट्राई करते हैं फाइंड आउट करना कि P Q R S है क्या। तो P के बारे में दे रखा कि वो पार्टिकल्स ऑफ कार्बन है जो एंटर करते हैं ह्यूमन लंग्स। तो ये हमारे कौन से पार्टिकल्स होते हैं, आपको पता है ये हमारे क्या होते हैं, पार्टिकुलेट मैटर। और पर्टिकुलेट मैटर की बात की जाए तो पर्टिकुलेट मैटर होता क्या है, ये हमारा सम होता है जो भी सॉलिड या लिक्विड पार्टिकल्स सस्पेंडेड होते हैं किसमें, एयर में, जो कि बहुत ज्यादा हैजार्डस होते हैं, जो कि बहुत ज्यादा हैजार्डस मतलब नॉट गुड फॉर हेल्थ। तो ये हमारे ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक पार्टिकल्स होते हैं, जैसे कि let suppose such as dust, soot, smoke etcetera, liquid droplets जो भी होते हैं, तो इनका साइज डिफरेंट होता है, इनकी कॉम्पोजिशन डिफरेंट होती है, और मैं बोल सकती हूँ जो इनका ओरिजिन होता है वो डिफरेंट होता है। तो क्या होता है जब इन पार्टिकल्स का एक्सपोजर होता है with the human body, mainly with the lungs and with the heart, तो ये क्या करते हैं, ये बहुत ही ज्यादा हार्मफुल इफेक्ट्स शो करते हैं जो रिजल्ट करते हैं हमारी डिक्रीज्ड लंग फंक्शनिंग में, लंग की फंक्शनिंग को स्लो डाउन करते हैं, रेस्पिरेटरी जो हमें रेस्पिरेटरी डिजीजेस कॉज करते हैं। तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च की गई है, बहुत सारा डाटा है जो हमें बताता है कि पर्टिकुलेट मैटर बहुत ही हार्मफुल होता है ह्यूमन बॉडी के लिए, because it causes problem in the lungs and heart. तो पी हमारे सॉलिड लिक्विड पर्टिकुलेट मैटर होता है, नॉट द गैसियस वंस, तो ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। तो मैं पी लिख सकती हूँ, पी हमारा क्या है यहाँ पे, पर्टिकुलेट मैटर।
अब बात करनी है हमें Q की। तो Q क्या है? गैसेस पॉल्यूटेंट है जो कॉज करता है ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट हमारे कौन सी गैसेस प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल होती है? हमारी इसमें आ जाएगी क्या? CO2, कार्बन डाइऑक्साइड और भी बहुत सारे हैं। आपको पता है ये क्या करते हैं? ये हमारी एब्जॉर्ब करते हैं। ये कलेक्ट कहाँ पे होती है? एक तो एटमॉस्फेयर में कलेक्ट होती है और ये एब्जॉर्ब कर लेती है सनलाइट को जो बाउंस होके आती है अर्थ सरफेस से। तो इसके वजह से क्या होता है, जो हमारा एवरेज टेम्परेचर होता है, surface temperature around the earth, वो क्या कर जाता है इंक्रीज, क्योंकि यहाँ पे ये गैसेस सनलाइट को ट्रैप करके रखती हैं, जिसके वजह से ये क्या कॉज करती है ग्लोबल वार्मिंग। तो यहाँ पे Q का आंसर क्या हो जाएगा मेरा CO2। अब हमें बात करनी है कि जो एसिड रिस्क एसिड रेन कॉज करते हैं, तो एसिड रेन प्राइमरीली हमारे कॉज कौन करते हैं? अगर यहाँ पे एसिड की बात की गई है तो एसिड्स कॉज करते हैं ऑब्वियसली। तो यहाँ पे हमारे आपको पता है कि सल्फर प्रेजेंट होता है, तो सल्फर डाइऑक्साइड हमारा कंबाइन कर जाता है एयर में प्रेजेंट सल्फर ट्राइऑक्साइड बना लेता है, जो कि फर्दर हमारा वाटर वेपर से रिएक्ट करके क्या बना लेता है, sulphuric acid. And sulphuric acid आप देखेंगे तो ये क्या है मेरा two H positive plus S O four two negative. तो ये H प्लस की कंसंट्रेशन क्या करते हैं, इंक्रीज कर रहे हैं हमारी रेन में, जिसके वजह से रेन क्या होती है एसिडिक। तो यहाँ पे ये हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा for the S, it is S O two. ठीक है, और लास्ट हमें क्या दिया है कि जो आर है यहाँ पे कंबाइन कर रहा है ब्लड के साथ ताकि ऑक्सीजन को कैरी ना कर पाए। तो हमें पता है कि ऑक्सीजन से ज्यादा एफिनिटी किसकी होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड की हमारे ब्लड के साथ बाइंड करने में ऑलमोस्ट 78 टाइम ज्यादा एफिनिटी होती है। और ये हमारा क्या बना लेता है कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, जिसके वजह से हमारे बॉडी को में ऑक्सीजन को कैरी करना डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि ब्लड यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ बाइंड कर जाता है। तो आर हो जाएगा मेरा CO। So P is particulate matter, Q is CO2, R is carbon monoxide and S is SO2। तो अब इनके बारे में हम देख लेते हैं कि देखो P तो हमने क्या फाइंड कर लिया, एग्जैक्ट रीजन गिवन है, टू का, टू में गिवन है, जो एक्सेस Q है, एक्सेस CO2 जब होगा तो एटमॉस्फेयर ट्रैप कर लेती है सनहीट को, जो इंक्रीज करता है का temperature, that is the cause of global warming. तो ये भी स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो गई। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं तो क्या गिवन है कि जो S रिएक्ट है वाटर के साथ in the atmosphere to form sulphuric acid. हमने देखा SO2 रिएक्ट कर जाता है एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट वाटर के साथ ताकि वो फॉर्म क्या कर ले सल्फ्यूरिक एसिड। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। लास्ट है कि जो कैटालिटिक कन्वर्टर है वो कन्वर्ट करता है Q and S। Q and S क्या है यहाँ पे हमारे, Q is CO2 and S is SO2। तो CO2 और SO2 को वो किस में कन्वर्ट कर रहा है, into gas R, that is CO।
ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ही इनकरेक्ट है, क्योंकि देखो यहाँ पे होता क्या है, हमारा कैटालिटिक कन्वर्टर में यहाँ बात कर लेते हैं, मेजर रिएक्शन हमारी कार्बन मोनोऑक्साइड बाइंड करता है O2 के साथ और ये बना लेता है मेरा CO2। फर्दर क्या होता है, यहाँ पे जो हमारे हाइड्रोकार्बन्स हैं वो हमारे रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन के साथ और रिलीज करता है कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, ठीक है। और यहाँ पे ये हमारे फर्दर जो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है वो रिएक्ट करती है नाइट्रोजन ऑक्साइड्स के साथ और ये मेरी बनाती है CO2 और N2। तो जो हमें लास्ट स्टेटमेंट गिवन है उसमें ये क्या बोल रहा है कि कैटालिटिक कन्वर्ट कर रहा है CO2 और SO2 को इनटू CO, जबकि जो हमारा कैटालिटिक कन्वर्टर होता है वो ऑक्सीडाइज करता है किसको, CO को और हाइड्रोकार्बन्स को इनटू द CO2, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगी, तो हमें इनकरेक्ट बतानी थी, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।